तो गुड मॉर्निंग गाईज और करन्ट अफेस के रिविजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के करन्ट अफेस का रिविजन करेंगे तो हमारा पहला प्रशन क्या है 2020 का Wildlife Photographer of the Year किसे चुना गया तो आंचर होगा सरगेई गुर्श कोव को फिर The Battle of Belonging नाम की बुक को किसने लिखा है तो आंचर होगा शशी थरूर ने फिर Global Hunger Index 2020 जो आया था उसमें भारत की रैंक बताईए भारत की रैंक थी 94 फिर अंतर राश्टर गरीबी उनमूलन दिवस ये कब मनाया गया तो आंचर होगा 17 October को और आप लोगों को बता दू October मन्त की जितने भी important days थे with theme उसका मैंने एक audio बना दिया छोटा सा तो वो audio आप सुन लिजिएगा audio का link आपको नीचे description में मिल जाएगा और अगर आपने मुझे खबरी पे follow कर रखा होगा notification आइकन पे click कर रखा होगा तो आपको notification अब तक मिल चुका होगा नहीं मिला है तो link आपको नीचे description में मिल जाएगा अच्छा इसकी theme क्या रही वेस है theme रही acting together to achieve social and environmental justice for all फिर इंडियन बैंक association के chairman के रूप में किसे न्यूक्ट किया गया तो आंसर होगा राजकिरन रॉय को वैसा ही ये union bank of India के MDCO भी है फिर कौन सा राज्यप राष्ट्रे और रगभी टीमों को प्रायोजित यानि कि sponsor करेगा अगले तीन सालों के लिए तो आंसर होगा फिर इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन ने किसे अपने इंतरिम अध्यक्ष के रूप में न्यूक्त किया तो आंसर होगा डॉक्टर माइकल इरानी को अच्छा बताओ इंटरनेशनल वेटलिफ्टिंग फेडरेशन इसका headquarter कहाँ पर है बुड़ापेस्ट हंग के जो लेटनेन गवर्नर बने थे उनका नाम है मनूत सिना और इनके प्रधान सचीव नितिश्वर कुमार उनका नाम है फिर एक किसे न्यूजिलेंड के प्रधान मंतरी के रूप में फिर से चुना गया जैसे इंडा अर्डन को न्यूजिलेंड की केपिटल विलिंग्टन प्रेर राष्ट्रे सुरक्षा गार्ड नैशनल सेकुरिटी गार्ड अभी इसने अपना 36 स्थापना दिवस मनाया कब मनाया? 16 अक्टुबर को और नैशनल सेकुरिटी गार्ड इसे Black Cat के नाम से भी जानते हैं इसके Director General अनूप कुमार सिंग बढ़ते हैं अच्छा गाईज एक important सूचना आप सभी के लिए खास तोर पे banking experience के लिए कि अब IBPS clerk की तयारी करें Unacademy के साथ क्योंकि Unacademy के top educators लेकर के आए हैं IBPS pre के लिए free classes तो इन free classes में cover होंगे important topics जो आपको help करेंगे quantitative aptitude में, English में और reasoning के concepts को better करने में तो अंकुष लांबा सर, निमिशा बंसल में और आशीश अरोडा सर के साथ करें अपनी preparation तो इसके लिए सारे links आप description box में मिल जाएंगे तो जल्दी से देख डालिए ये सारी master classes बिलकुल free में और crack करें exam Unacademy के साथ और उसके लावा guys अगर आप Unacademy पे कोई भी subject purchase करते हैं तो buy करते वक्त crack exam 10 promo code यूज करिया आपको instant 10% का discount मिलेगा तो अभी हम बढ़ते आगे फिर सन्युक्त राष्टर के लिए भारत के इस्थाई प्रतिनिदी के रूप में किसे न्युक्त किया गया तो अंसर होगा इंद्र मनी पांडे को और अभी आपको याद होगा टी-एस तिरुमूर्ती को भी United Nation में भारत का इस्थाई प्रतिनिदी बनाया गया था फिर पाकिस्तान से ना में पहली मैला Lieutenant General अभी कौन बनी निगार जोहर बनी है और वेसे अभी पाकिस्तान में पहले हिंदू पाइलिट भी बने थे कौन राहुल देव फिर किस राज्य या Union territory में पौधे लगाओ परियावरन बचाओ नाम से अभियान शुरू किया गया तो आंसर होगा दिल्ली में फिर किस भारतिय अमेरिकी को 2020 Great Immigrants सम्मान से सम्मानित किया तो आंसर होगा सिधार्त मुखरजी को और राज चेटी को COVID-19 स्वास्ते संकट को दूर करने के प्रयासों में जो उन्होंने योगदान दिये उसी के लिए इनको मिला ये सम्मान फिर एशिया रीजन के लिए Commonwealth Short Story Prize 2020 से किसे सम्मानित किया गया तो आंसर होगा करती का मांडे को The Great Indian Tea and Snacks Story के लिए मिला इनको ये सम्मान फिर एशिया राज चे मुख्य मंत्री ने ई ग्रन्थाले यानिकी ई लाइबरेरी का उधगाटन किया तो आंसर होगा उतराखंड फिर केंद्रेव Film प्रमानन Board यानिकी Central Board of Film Certification के नए CEO कौन बने आंसर होगा रविंद्र भाकर फिर है Indian Oil Company के नए अध्यक्ष के रूप में किसे ने उक्त किया गया तो आंसर होगा श्रीकांत माधव वैद को वैसे याद रखना Indian Oil Corporation और NTPC मिलकर के दिली के उखला में Waste to Energy Plant भी बनाएंगे फिर एशिया का पहला Continuous Galvanized Rebar उत्पादन सुविदा केंद्र इसका उधगाटन कहां पे किया गया पंजाब में रेबार मतलब हो गया जो सरिया होता है जिसे बोलता है reinforcement bar सरिया बोलते है जिसे हिंदी में और इसका उधगाटन किया हमारे जो petroleum वे natural gas मंत्रिये धरमेंदर प्रधान जीने फिर केरल सरकार ने विदेश और अन्यर राज्यों से लोटने वाले लोगों के लिए किस नाम से एक project शुरू किया आंसर होगा dream carol project केरल के capital है तिरू अननपुरम मुक्य मंत्रिये पिनाराई विजियन और आरिफ मुंम्मत खान यहां के governor है पढ़ते आगे पहले empire कौन से बन गए तो आंसर होगा अलीम डार कितने मैचों में 210 फिर कंक्रीट की सबसे लंबी डूबी सुरंग किन देशों को जोड़ेगी डैनमार्क और जर्मनी को और यह सुरंग जर्मनी की है बर्लिन फिर किस राज्य में पहली बार कर्मचारी राज्य बीमा यह यूजना शुरू की गई तो आंसर होगा अरुनाचल परदेश में फिर महिला IPL 2020 संसकरन का टाइटल स्पॉंसर कौन बना तो आंसर होगा जियो मेंस का कोन है जो अभी IPL चल रहे है यूएई में ड्रीम इलेवन फिर किस लोग सेवा आयोग ने परिक्षा आविदन पत्र में ट्रांस जेंडर श्रिणी को शामिल किया तो आंसर होगा असमने फिर किस राज्य ने रहे थु वेदिका कारेकरम शुरू किया किसानों के लिए तो आंसर होगा तेलंगाना ने फिर विश्व वेगन दिवस ये कब मनाया गया तो आंसर होगा एक नवंबर को और वर्ल्ड वेजिटेरियन डे पूछेंगे तो वो एक ऑक्टूबर को फिर एलेक्ट्रोनिक्स सेक्टर स्किल काउंसिल ऑफ इंडिया के सीओ किसे ने उख्ट किया गया तो आंसर होगा पीवीजी मैनन को फिर दोजार एकिस ऑसकर में सर्वश्रेष्ट अंतरराश्टर फीचर फिल्म की दोड में कनाडा का प्रतिनिदित्व करीगी कौन से फिल्म फ कौन है तो आंसर होगा मिताब चौधरी है इसका हेटक्वाटर मंबई में है और इसकी टैग लाइन है बढ़ती का नाम जिन्दिगी फिर है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक इसके अद्यक्ष कौन है जे वेंकट रामू फिर है इंडियन कोस्ट गार्ड फूर्स के डिरे इसका नाम बदल के क्या कर दिया श्री सिद्ध रुदा स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर दिया गया फिर है मंडवा डी रेलवे स्टेशन जो की उत्तरप्रदेश में है इसका नाम क्या कर दिया बदल कर बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया फिर है SBI के नए चेर्मेन अभी क इसने लॉंच किया मनीश सिसोधिया ने, दिल्ली के डेप्यूटी सीयम है ये, फिर डिस्कवरिंग दा हेरिटेज ओफ आसाम नाम की बुक को किसने लिखा, पद्म पाणी बोरा ने लिखा है, इसको रिलीज किया था अभी हमारे जो डोनर मंतरियें जितेंदर सिंग ने, फि को, फिर है, वर्ल्ड बायो फ्यूल डे, विश्व जैविंदन दिवस, 10 अगस्त को मनाते हैं, वैसे 10 अगस्त को अंतरराश्टर शेर दिवस भी मनाया जाता है, फिर है, विश्व मानवतावादी दिवस, वर्ल्ड हुमिनेटेरियन डे, ये 19 अगस्त को मनाया, देखो एक हुमन राइट डेबी होता है, वो अलग है, वो हम 10 देसंबर को मनाते हैं, फिर है इंटरनेशनल सीनियर सिटीजन डे, 21 अगस्त को मनाया जाता है ये, और एसा ही एक ओडे आपने सुना होगा, इंटरनेशनल डे ओफ अलडर परसन, वो 1 अक्टूबर को मनाते हैं, एक अक् की प्लेयर थे हमारे मेजर ध्यान चन्जी, उनके जनम दिन को मनाते हैं, 929, 29 अगस्त को, और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डेबी होता है, वो हम 6 अपरिल को मनाते हैं, फिर है वर्ल्ड फोटोग्राफी डे, ये हमने 19 अगस्त को मनाया, फिर है इंटरनेशनल यूथ डे, देखो, इंटरनेशनल यूथ डे बोलेंगे, तो 12 अगस्त आंसर करकर देना, और नेशनल यूथ डे पूछेंगे, तो 12 चनवरी आंसर कर देना, दोनों में डेट तो 12 ही है, लेकिन महीने अलग अलग है, आचा, इंटरनेशनल यूथ डे की थीम क्या रही, transforming education, फिर है दिवासी दिवस, वर्ल्ड ट्राइबल डे, 9 अगस्त को मनाया, फिर है वर्ल्ड हेल्थ डे, यह हमने 7 अपरेल को मनाया, तो गाइस यह था आज का हमारा करंट अफेर्स का रिविजन वाला विडियो, विडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ में करना मत बूलना, और इसे लाइक करना मत बूलना, अच्छा आप कुछ कुशन्स आप लोगों से पूछ लिए जाएं, कुशन्स आप लोग लगाएगा और देखेगा कितने कुशन्स आप लोगों से बन पा रहे हैं, बाकि हम इनको कल सॉल करते हैं, यह रहे कुशन आपके झाल झाल